Hi friends, welcome to our channel. I am Shripad Naik and you are watching Electrical Academy. तो देखो RMS value में सबसे लास्ट टॉपिक अभी हम डिस्कस करने वाले कि किसी साइनोसॉइडल वेवफॉर्म के लिए RMS value हम कैसे निकाल सकते हैं। तो देखो साइनोसॉइडल वेवफॉर्म के लिए RMS value निकालना आपके लिए तब बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है जब आप पावर इलेक्ट्रॉनिक्स पे डील करते हैं, ठीक है। पावर इलेक्ट्रॉनिक्स जब आप पढ़ते तो full wave rectifier output, half wave rectifier output, जो भी आपके आउटपुट्स होंगे रेक्टिफायर्स के, तो उसको RMS value आपकी वेवफॉर्म आपको निकालना पड़ता है वेवफॉर्म से RMS value, और तब बहुत लोग रट्टा मार लेते हैं और वो गलत हो जाते हैं। तो आज पूरा लॉजिक हम सीख लेंगे RMS value निकालने का साइनोसॉइडल वेवफॉर्म के लिए, ठीक है। तो अभी हम साइनोसॉइडल वेवफॉर्म को डील करने जाने वाले हैं, ठीक है। तो देखो किसी साइनोसॉइडल वेवफॉर्म के लिए मुझे अगर डील करना है तो मान लो मुझे एक साइनोसॉइडल वेव ऐसी दी है, ठीक है, ऐसी एक साइनोसॉइडल वेव मुझे दी है। ये है मेरा वी एक्सिस और ये है टी एक्सिस, वोल्टेज मुझे दिया है, और ये साइनोसॉइडल वोल्टेज आपका क्या रहता है, V M sine omega T करके रहता है, ये भी आपको पता है, बराबर है। और मुझे टाइम पीरियड दिया, ये मेरा पाई है और ये मेरा टू पाई है, ठीक है। तो अभी यहाँ आप टाइम पीरियड जीरो टू पाई आपको अलग और पाई टू टू पाई अलग ऐसा मिल रहा है, और फिर ये वेवफॉर्म आपकी रिपीट होते जा रही है। तो क्या आप यहाँ टाइम पीरियड टू पाई लेंगे? तो बिल्कुल नहीं लेंगे। टू पाई आप इसीलिए नहीं लेंगे क्योंकि ये आपका जो पॉजिटिव पोर्शन है, तो जितना आपको पॉजिटिव पोर्शन मिल रहा है उतना ही निगेटिव पोर्शन आपको मिल रहा है, और निगेटिव को हम हमेशा पॉजिटिव मान के चलेंगे आरएमएस वेवफॉर्म में। ये मैंने आपको बताया, मतलब RMS value निकालने के लिए कोई वेवफॉर्म पॉजिटिव निगेटिव फॉर्मेट में दी है किसी टाइम पीरियड में, तो आपको निगेटिव पोर्शन को पॉजिटिव मान के चलना है। ये मैंने आपको पहले ही बता दिया था स्क्वायर और रेक्टेंगुलर वेवफॉर्म में, और कैसे वो भी बता दिया था, क्योंकि स्क्वायर करके हम लिखते हैं, इसलिए ये पोर्शन पॉजिटिव अगर मैं मान के चलूंगा ऐसा, तो फिर मेरी वेवफॉर्म तो यही से रिपीट होगी पाई से, बराबर है। यही सेम वेवफॉर्म मुझे आगे मिल रही है, ऐसे अगर मैं मान के चल रहा हूँ मेरे दिमाग में, तो यहाँ मेरा टाइम पीरियड क्या होगा, पाई होगा। तो ये आपको पकड़ना है, अगर ये आप भूल जाएंगे टू पाई लेंगे तो गलत कर देंगे, ठीक है। तो टाइम पीरियड पाई मैंने यहाँ मान लिया और मेरे लिए अभी आसान हो गया साइनोसॉइडल वेवफॉर्म में डील करना RMS value निकालने के लिए। तो अभी मैं अगर मेरा वोल्टेज वी आर एम एस इसका लिखना चाहूँ इस वेवफॉर्म का तो मैं कैसे डील करूँगा? मेरा वन बाय टी करता हूँ तो टी मतलब मेरा टाइम पीरियड है, तो यहाँ पाई मेरा टाइम पीरियड है, तो one by pi integration of zero to pi. अभी इतने ही पोर्शन के लिए RMS value मुझे निकालनी है, बाद में मेरा वही वेवफॉर्म रिपीट हो रहा है, यहाँ कैसे भी दिया हो मेरे दिमाग में यही मेरी वेवफॉर्म छप गई है अभी, ये मैंने आपको बता दिया। तो जीरो टू पाई मेरा इंटीग्रेशन रहेगा और यहाँ मेरा रहेगा V M square sine square sine square omega t, V M square sine square omega t d omega t करके, इस ये ओमेगा टी एक्सिस आप मान लो, ठीक है, तो omega t d omega t करके मेरा आ गया। तो अभी मुझे अगर डील करना है तो मैं कैसे डील करूंगा? अभी देखो ये वन बाय पाई आपका आउटसाइड है, इसका मेरे को ऐसा अगर मैं one by two raise to one by two करता हूँ, मतलब इसका मैं रूट ले रहा हूँ, तो ये मेरे कंफ्यूजन के लिए अगर इसकी वजह मतलब raise to one by two न लेते हुए क्या मैं यहाँ वी आर एम एस का स्क्वायर कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। तो L H S equal to R H S अभी हो गया, बराबर, मतलब यहाँ का रूट मैंने हटा के यहाँ डाल दिया, बाद में हम वी आर एम एस निकाल लेंगे। अभी मैं V R M S square निकालता हूँ पहले, ठीक है। तो one by pi zero to pi V M square sine square omega t d omega t करके मैंने अभी लिख लिया। अभी ये वी एम स्क्वायर मैं बाहर निकाल देता हूँ, तो ये आएगा V M square by pi sine square omega t का इंटीग्रेशन मुझे करना है, तो इसको साइन स्क्वायर ओमेगा टी को मैं लिखूंगा one minus cos two omega t divided by two करके मैं इसको लिख सकता हूँ डी ओमेगा टी, ठीक है। तो अभी मेरा क्या हो गया, वी आर एम एस square अभी मैं निकालने जा रहा हूँ, तो ये टू भी मैं बाहर, बाहर ले लेता हूँ, V M square by two pi. अभी ये जीरो टू पाई है मेरा, वन के साथ पहले जब मैं डील करूँगा तो मेरा आएगा omega t zero to pi minus cos two omega t के साथ अभी मैं डील करूँगा तो कॉस टू ओमेगा टी का इंटीग्रेशन क्या होगा, sine two omega t divided by two करके आएगा जीरो टू पाई, ये मेरा आ जाएगा। तो यहाँ हमको पुट करना है, तो यहाँ देखो V M square by two pi ये तो मैंने लिख लिया, यहाँ ओमेगा टी की जगह मेरा पाई माइनस जीरो आ गया, बराबर है। और यहाँ sine two omega t, omega t की जगह मैं पाई डालूंगा तो ये मेरा sine two pi by two मतलब मेरा क्या आ गया, sine two pi by two करेंगे तो साइन टू पाई जीरो है मेरा, माइनस ये जीरो इसमें डालेंगे तो जीरो माइनस जीरो ये मेरा जीरो ही आंसर आने वाला है। ये पाई पाई मेरा कट हो गया, तो V M square by two मुझे अगर V R M S square मिल रहा है तो वी आर एम एस मुझे क्या मिलेगा, वी आर एम एस मेरे को मिलेगा V M by root two करके। तो V M by root two करके मेरा अभी ये वी आर एम एस आया वोल्ट्स में, ठीक है। तो किसी भी साइनोसॉइडल वेवफॉर्म अगर आपको कंटिन्यूअस दिखाई दे रही है, ये निगेटिव पोर्शन को हमें पॉजिटिव मान के ही चलना है आर एम एस में, तभी आपको आसानी होगी कोई एग्जाम्पल सॉल्व करने में। ऐसा भी नो डाउट आपका सॉल्व होगा ये मान के चलेंगे तो, लेकिन दिक्कत आ जाएगी सॉल्व करते समय। तो ऐसे ही मान के चलो, लॉजिक लगाओ। अभी किसी भी साइनोसॉइडल वेवफॉर्म अगर कंटिन्यूअस होंगी तो उसके लिए V M by root two आपका वी आर एम एस हुआ, ये तो अभी आपको पता चल गया। अभी देखो हम डील करते हैं full wave rectifier, half wave rectifier का आउटपुट, जो आप पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ते, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स हम भी पढ़ेंगे कभी ना कभी, पहले हमारे ये सब्जेक्ट खत्म होने के बाद, तब आपको बाद में मैं ये नहीं पढ़ाऊंगा, ये बेसिक्स में ही मैं क्लियर कर देता हूँ। तो अभी देखो, मान लो मेरे को अभी फुल वेव रेक्टिफायर आउटपुट दिया है, फुल वेव रेक्टिफायर आउटपुट। तो फुल वेव रेक्टिफायर का मेरा आउटपुट ऐसा ही तो रहता है, फुल वेव रेक्टिफायर का ये आउटपुट है मेरा, बराबर। तो यहाँ देखो, क्या ये वेवफॉर्म जो कंटिन्यू रिपीट हो रही है मेरे दिमाग में, ये इसको तो मैंने पॉजिटिव मान लिया, यहाँ तो डायरेक्ट पॉजिटिव ही दिए, तो मेरे दिमाग में ऐसी फिगर अभी छप गई है, इसके लिए मेरा वी आर एम एस क्या रहेगा, इसके लिए मेरा वी आर एम एस लगेगा V M by root two करके। तो इसके लिए तो नो डाउट। अभी मान लो मुझे हाफ वेव रेक्टिफायर का आउटपुट दिया है, ठीक है, हाफ वेव रेक्टिफायर का आउटपुट मुझे दिया है। तो हाफ वेव रेक्टिफायर का आउटपुट मेरा क्या रहता है, अगर पावर इलेक्ट्रॉनिक्स थोड़ा बहुत आपने पढ़ा है तो आपको पता होगा, हाफ वेव रेक्टिफायर का आपका आउटपुट ये जीरो पोर्शन आता है, बाद में फिर वही वेवफॉर्म रिपीट होती है। तो ऐसा अभी ये कंटिन्यूअस आपकी साइनोसॉइडल वेव आपको नहीं दिखी, कंटिन्यूअस साइनोसॉइडल वेव आपको अभी नहीं दिखी। तो कंटिन्यू वेव मुझे अगर अभी दिखी नहीं तो अभी मेरा आंसर क्या होगा? तो अभी अगर मैं वी आर एम एस निकालना चाहूँ तो मेरा वी आर एम एस क्या V M by root two आएगा? बिल्कुल नहीं आएगा। यहाँ मेरा आंसर बदल जाएगा, क्योंकि यहाँ जीरो पोर्शन आया, ये जीरो, ये पाई, ये टू पाई, तो अभी यहाँ मेरा टू पाई टाइम पीरियड रहेगा, पाई नहीं रहेगा, क्योंकि पाई टू पाई के बाद मेरी वेवफॉर्म रिपीट हो रही है। तो यहाँ मैं क्या लिखूंगा, one by two pi integration of zero to two pi करेंगे, लेकिन अभी यहाँ तो जीरो ही पोर्शन है, तो यहाँ जीरो टू पाई इंटीग्रेट करके यहाँ जो आपको मिल रहा है V M sine omega T, तो ये आप करेंगे V M sine omega T करके, इसका स्क्वायर है डी ओमेगा टी, ठीक है, और इसका स्क्वायर कर देंगे यहाँ कंफ्यूजन के लिए, मतलब आपको आसान रहना चाहिए, इसको स्क्वायर लगा दिया, बाद में फिर आंसर निकालेंगे। तो यहाँ आपको जो आंसर मिलेगा वो वी एम बाय टू मिलेगा, V M by root three root two नहीं मिलेगा, ठीक है। तो हाफ वेव रेक्टिफायर आउटपुट के लिए ये वेवफॉर्म कंटिन्यू नहीं है, इसीलिए टाइम पीरियड इसका टू पाई बना और इसीलिए वी एम बाय टू आपका आंसर आया। आप सॉल्व करके भी देख सकते हैं। लेकिन फुल वेव रेक्टिफायर का आउटपुट रहेगा साइनोसॉइडल कंटिन्यू आपकी ऐसी वेवफॉर्म रहेगी, उसके लिए आपका answer V M by root two रहेगा। तो लॉजिक के साथ कैसे आया, कैसे आया, क्या आया, ये सब मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। तो मिलते हैं अभी अगले वाले एपिसोड में। अगले वाले एपिसोड में सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करने वाले हैं, average value. Average value हम डिस्कस करेंगे अगले वाले एपिसोड में। तो मिलते हैं अगले वाले एपिसोड में, तब तक के लिए good bye and thank you very much.